लोगसभा चुनाओं को लेकर जबरा में भारत्य चंता पार्टी ने भी चौकिदार कारिक्रम रखा कारिक्रम में गौलियर से लोगसभा प्रत्याशी विवेक सुजलकर पूरे मंद्री नरोतम विश्वा जिलाद्यक जो विरेंद्र जेन मुख्य तौर पर शामिल हुए विवेक सुजलकर ने बीजेपी कारिकरताओं समेथ युवाओं को संकल्प दिलाया कि नरेंद्र मोदी को दूसरी बार प्रधान मंत्री बनाना है लोगसभा चुनाओं नजिक आते ही राज़्यतिक पाच्वियां अपनी पूरी तागत जोकने में जुटी हुई है बीजेपी ने भी चौकिदार कारिकरम का आयोजन किया जिसमें युवाओं ने बढ़ चड़कर हिसा लिया कौलिया लोगसभा सीट से प्रताशे विवेक चुचलकर ने युवाओं को संकल्प दिलाया की दूसरी बार भी नरेंद मोदी को देश का प्रधान मंत्री बनाना है इस मौके पर विधायक नरोतम मिश्रा ने लोगों को संभोधित करते हुए कहा कि अकबार में राशी फल और कॉंग्रेस अध्यक्च राहुल गांदी की खोशना को लोग पढ़ते और सुनते हैं लेकिन ध्यान नहीं देते पत्रप्रदेश और उत्तरप्रदेश समेट पूरे देश में मोदी के नाम की सुनामी आई है और एक बार फिर मोदी सरकार बनाने जा रही है कॉंग्रेस आईसी यू में है और नवजो सिंग सिद्धू शत्रुगन सिना ओक्सेजन लाइन पर बार बार पैर रख रहे हैं कॉंग्रेस की केंजो सरकार के कितने ही मंत्री जेल गए और कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांदी समेट उनका परिवार जमानत पर चल रहा है कॉंग्रेस की सरकार में महंगाई पर गाने बनते हैं मोदी सरकार में कोई गाना नहीं बनता मोधी के फिर से पीम बनने पर युवाओं के रोजगार की विवस्ता करते हुए लोगों को हितकारी योजनाओं से लाबामबित किया जाएगा कि राहूल गादी जी की खुर्षणा और अखवार का रासी फ़र इसको लोग पढ़ते और सुनते तो हैं पर विश्वास नहीं करते हुए उनका ऐसा ही हो रहा है गटवंदन के लिए हरोज नहीं लोग चोड़ जाते हैं अब तो हम मित्रे चुनाओं अंतिम चर्ण में हैं और कांग्रेस अभी आई-सुऊ में है दिक्कत यह आ रही है कि नव्यों सिंग सिंदू और सत्रुमन सिम्ना जो ऑक्सीजन पाय पे उस पर वार वार लात रख देते हैं अब पिछली वार का इतियास रिपीट करेंगे पचीज से सटाइस सीट मंदेश में बार लिए अंता पाशी जीते हैं एक लाग से उपर मानी स्रेजल कर जीपर जेता चाहिए असी मेरी वार दवरा के गट्टे को बरने की बर्भाई की जा रही है अब पिछले चुनाओं पे भी नहीं था है इसमार हम डवरा से जीतेंगे और मेरे से 23 तारीक को आप पूछना जरूर कि अगर मैंने कहा था तो जीते हैं लोग सावाज जबरा से दिविश शर्मा की रिपोर्ट नीज आज फिलाल के लिए मुझे दिये जात आप बन रहें नीज आज के साथ